हाँ तो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का अपना प्यारा सा प्लेटफॉर्म पे, Sunny Science Classes पे। मेरे भाई, आप सभी को बताते हुए ये हमें बहुत खुशी हो रही है कि आपका जो है Sent Up Exam जो होता है उनका डेट आ चुका है, पूरा का पूरा शेड्यूल आ चुका है। तो आज हम आपको एक एक करके सारी जानकारियां आपसे साझा करने वाले हैं। कई सारे सवाल आपके मन में जो है उठ रहे होंगे, जैसे कि गुरुजी Sent Up Exam क्या होता है, Sent Up Exam देना हमें ज़रूरी है क्या, क्या अगर हम Sent Up Exam देते हैं और फेल कर जाते हैं तो क्या हमें उसका एनुअल एग्जाम में देने के लिए नहीं दिया जाएगा एग्जाम? कई सारे सवाल आपके, तरह तरह के सवाल आपके मन में उठ रहे होंगे। तो आज की इस क्लास में हम जो है, ये कोई क्लास नहीं है, इंफॉर्मेटिव वीडियो है, इंफॉर्मेशन का वीडियो है, तो आपको सा, सारी जानकारी आपको प्रोवाइड हम कराने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले देखिए ये हमारे सामने में ऑफिशियल स्लाइड खुला हुआ है और सबसे पहला सवाल कि गुरुजी Sent Up Exam होता क्या है। तो मेरे भाई, आप मूवी देखे हैं ना, मूवी मूवी का समझिए कि ये ट्रेलर है। जिस प्रकार से मूवी देखते हैं उसका ट्रेलर पहले रिलीज होता है और ट्रेलर से हमें अंदाजा लग जाता है कि मूवी में क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ आएगा, क्या कुछ होगा, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अंदाजा लग जाता है। एज इट इज सारी चीजें नहीं पता चलता है, लेकिन थोड़ा बहुत अंदाजा लग जाता है। तो ठीक उसी तरह जो है मेरे भाई, Sent Up Exam जो है एनुअल एग्जाम का एक ट्रेलर है, मॉक टेस्ट है समझिए। अब इसको जो है, यह क्या है कि आपको सारी चीजें ये बता देगा कि आपका कितना नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेगा, कितना जो है आ, कौन सा चैप्टर से आपको क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं। तो ये सारी चीजें आपको जो है Sent Up Exam से पता चल जाएगा। पॉइंट क्लियर है? Sent Up Exam क्या है पता चल गया ना। अब आते हैं आपके दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल है, गुरुजी Sent Up Exam देना जरूरी है? तो इसका जवाब है यस, देना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि जब हम Sent Up Exam देंगे तो उससे किसी दूसरे को फायदा नहीं है, वो आपको बेनिफिट है। गुरुजी कैसे? तो बच्चों, जब आप Sent Up Exam दोगे तो उससे ये आपको पता चलेगा कि हम कितने पानी में हैं। अगर हम मान लो पूरा का पूरा 80 मार्क्स का एग्जाम दे रहे हैं या 70 मार्क्स का एग्जाम दे रहे हैं, 30 नंबर प्रैक्टिकल हो जाता है, तो उसमें जो है 70 थ्योरी में से आपका कितना मार्क्स आ रहा है, आप खुद को अपने आप को देखोगे, जांचोगे कि हम कितना पानी में हैं, तो इससे आप ही को बेनिफिट होगा।
ठीक है ना। इसीलिए सेंटअप एग्जाम देना जरूरी है। उसके बाद तीसरा सवाल आता है कि गुरुजी अगर हम सेंटअप एग्जाम दे देते हैं और हम फेल कर जाते हैं तब क्या करें? तो आप मेरे बच्चे हैं, मेरे शेर है, मेरे शेरनियां हैं, तो हम आपको ये विश्वास दिलाते हैं कि सेंटअप एग्जाम एक ऐसा एग्जाम है, कोई भी बच्चा इसमें फेल करेगा ही नहीं। तो अब आपका फिर सवाल उठेगा कि गुरुजी जब आप ही बोल रहे हो कि कोई फेल करेगा ही नहीं तो हमें देना क्यों जरूरी है? देना इसलिए जरूरी है क्योंकि आप अपने आप को रियल एग्जाम वाला फील प्राप्त करोगे वहां और आपका हौसला बढ़ेगा। लेकिन इसमें किसी भी विद्यार्थी को, किसी भी बच्चे को फेल नहीं करेगा वो, इसीलिए आपको डरना नहीं है। हम समझ सकते हैं आपकी भावनाओं को, आपका जो है ना धड़कन तेज हो गया होगा, धक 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 कर रहा होगा। <laughs> तो बिल्कुल भी डरना नहीं है, हम आपके साथ हैं। जब भी हमारा जरूरत पड़ेगा आप हमें याद करेंगे, हम हाजिर हो जाएंगे। तो इसीलिए ये सारी एग्जाम जो है जरूरी हो जाता है। समझ में आ गया सारी चीजें, आप इसमें फेल नहीं होंगे, ये हमें हंड्रेड परसेंट ही नहीं हंड्रेड एंड टेन परसेंट विश्वास है आपके ऊपर। उसके बाद बात करते हैं थोड़ा सा एक पॉइंट और देखिएगा, ध्यान रखिएगा कि सेंटअप एग्जाम वही बच्चे देंगे जो रेगुलर कैंडिडेट हैं, जो कंपार्टमेंटल वाले हैं वो सारे के लिए ज़रूरी नहीं होता है। कंपार्टमेंटल बच्चे जो होते हैं ना उसके लिए ज़रूरी नहीं होता है, या जो इम्प्रूवमेंट दे करके आते हैं उसके लिए ज़रूरी नहीं होता है, है ना। चलिए अब आपको हम डेट बता देते हैं, फटाफट डेट आप नोट कर लीजिएगा। ये ट्वेल्थ में जो है ग्यारह तारीख से स्टार्ट हो रहा है, ग्यारह नवंबर से स्टार्ट होगा। और ग्यारह नवंबर को जो स्टार्ट होगा मेरे लाडलो, वो फर्स्ट सिटिंग में आपका जो है कौन सा सब्जेक्ट होगा, तो आपका जो है सबसे पहले होना है फिजिक्स का एग्जाम। सबसे पहले किसका एग्जाम होगा? फिजिक्स का एग्जाम होगा फर्स्ट सिटिंग में। और सेकंड सिटिंग में मेरे भाई किसका एग्जाम होगा, तो केमिस्ट्री का एग्जाम होगा। सेकंड सिटिंग में किसका एग्जाम होना है? केमिस्ट्री का एग्जाम होना है। ब्लर दिख रहा है ना, तो हम थोड़ा सा लिख देते हैं आप लोगों के लिए ताकि आप लोग को भी याद हो जाएगा चीजें। देखिए अगर हम बात करें ग्यारह ग्यारह दो हजार चौबीस, इस दिन आपका जो एग्जाम होना है मेरे भाई, दो पाली में एग्जाम होगा, एक फर्स्ट सिटिंग एग्जाम होगा और एक आपका सेकंड सिटिंग एग्जाम होगा। तो फर्स्ट सिटिंग में आपका इस दिन होने जा रहा है फिजिक्स, फिजिक्स होगा और इधर होगा आपका केमिस्ट्री।
केमिस्ट्री एग्जाम होना है। उसके बाद 12 तारीख की बात करें मेरे लाडलो, 12/11/2024 को जो एग्जाम होना है आपका, वो आपका फर्स्ट सिटिंग में होगा मैथ, मैथ होना है, ठीक है। और आपका इसमें होना है मेरे लाडलो क्या, बायोलॉजी, बायोलॉजी का आपका जो है पेपर होने वाला है। इसी प्रकार से बात करें हम 13 तारीख की बात करें, 13/11/2024 की अगर बात कर लें मेरे भाई, तो आपका आई थिंक इसमें जो है हिंदी है, एक मिनट हम चेक कर लेते हैं ना, इंग्लिश है, फिर उसके बाद देन हिंदी है। आपका जो है इंग्लिश है फर्स्ट सिटिंग में, इंग्लिश है, और देन उसके बाद जो है आपका हिंदी है। इस तरीके से पेपर आपका जो है होने वाला है Science में। अगर हम Art's वालों की बात कर लें ना, तो Art's वाले बच्चे जो है, Art's वाले बच्चे जो हैं देख सकते हैं फिलॉसफी का एग्जाम पहले होना है और सेकंड सिटिंग में Art's वाले का जो है, Art's वाले का पॉलिटिकल Science का होना है ग्यारह तारीख को, ग्यारह तारीख को, ठीक है ना। तो फिलॉसफी और पॉलिटिकल Science ग्यारह तारीख को होना है। बारह तारीख की बात करें तो Art's वाले बच्चे में जो है, Art's वाले बच्चे में जो है इसमें भी मैथमेटिक्स का एग्जाम है और इसमें Art's वाले बच्चों का जो है ज्योग्राफी का एग्जाम है, ठीक है। तो ये आपका जो है एग्जाम इस तरीके से इस इस जो है ना, इसको हम टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर देंगे, व्हाट्सएप चैनल पे भी टेलीग्राम शेयर कर देंगे। आप जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम पे भी आप जो है जुड़ जाइएगा, तो आपको जो है वहाँ पे ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन था। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मिलेंगे अब चार बजे शाम में, अपना जो क्लास होता है थ्योरी वाला क्लास मेरे भाई, उस थ्योरी वाले क्लास में हम लोग मिलेंगे। और थ्योरी वाले क्लास कितने बजे होता है तो आप सभी को पता है कि डेली जो है चार बजे शाम में आपका थ्योरी क्लास चलता है फिजिक्स वाला, ठीक है। फिजिक्स क्लास जो है शाम में डेली चार बजे चलता है। आज जो है हम लोग चैप्टर नंबर थर्ड करने वाले हैं। चैप्टर नंबर थर्ड का सारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है करने वाले हैं। तो मिलते हैं शाम में, तब तक के लिए bye, take care, love you all मेरे भाई।